आज हम आपको Dust Allergy को ठीक करने के एक Homeopathic dwa के बारे में जानकारी दूंगा, जिसका रेगुलर यूज करने के बाद आपको Dust Allergy में तुरंत आराम मिलेगा। यह Homeopathy की बहुत अच्छी और कारगर दवा है। तो वीडियो को पूरा देखें। ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और डिजीज से संबंधित कोई जानकारी लेनी है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Namaskar dosto, Homeopathic at home में आपका स्वागत है। मैं Avishek kumar. आज हम आपको Dust Allergy को ठीक करने के एक Homeopathic dwa के बारे में जानकारी दूंगा, जिसका रेगुलर प्रयोग करने से आपकी Dust Allergy बिल्कुल ठीक हो जाएगी और आपको Dust Allergy फिर कभी नहीं होगी। यह Homeopathy की बहुत अच्छी और कारगर दवा है। दोस्तों, अब हम जानते हैं Dust Allergy क्या है। जब डस्ट के छोटे-छोटे कण हमारे नाक में जाते हैं तो हमारे नाक में सुरसुराहट होती है, जिसके कारण हमें छींकें आती है, तो इसी को हम Dust Allergy कहते हैं। यह छींकें हमें बार-बार आती है। अब हम जानते हैं Dust Allergy के क्या कारण होते हैं। तो सबसे पहला कारण होता है कि हमारा जब इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर होता है तो हमें Dust Allergy होने लगती है। छोटे-छोटे धूलकण या मिट्टी के कण या पराग कण हमारे नाक में जाने के कारण हमें Dust Allergy होने लगती है। जब कभी हम घर की सफाई करते हैं तो धूलकण हमारे नाक में प्रवेश करता है, जिसके कारण हमें Dust Allergy होती है। कभी-कभी मौसम के चेंज होने के कारण भी Dust Allergy होती है। यह भी देखा जाता है कि हाँ, जेनेटिक अगर कि, किसी के पापा मम्मी को है तो उसको भी जेनेटिक Dust Allergy होने की संभावना बढ़ जाती है। धूलकण की साफ सफाई करते समय जो धूलकण उड़ते हैं तो उससे भी हमें Dust Allergy होने की संभावना बढ़ जाती है। दोस्तों, अब हम ये जानते हैं कि Dust Allergy होने पर आपको क्या-क्या लक्षण दिखाई देंगे। दोस्तों, Dust Allergy होने पर आपको लगातार नाक से छींकें आएगी। Dust Allergy होने पर आपको आपके नाक से लगातार पानी बहने लगेंगे। Dust Allergy हो, होने पर आपको गले और तालू में इचिंग होना शुरू हो जाएंगे। Dust Allergy होने पर आपको लगातार खांसी होने लगेंगे। Dust Allergy होने पर आपको आँख में इचिंग होने लगेंगे। अगर आपको Dust Allergy हो जाती है तो अगर आप सीढ़ी पर चढ़ते हैं तो आपके सांस फूलने लगते हैं। Dust Allergy होने पर आपको नाक, गले और आँख में इरिटेशन होना शुरू होता है। दोस्तों, तो Dust Allergy होने पर आपको ये सब लक्षण दिखाई देंगे। दोस्तों, अगर आपको Dust Allergy होती है तो आप बाज़ार से जाकर एंटी एलर्जी medicin लाकर खा लेते हैं तो आपको उसमें तुरंत आराम मिलता है, लेकिन इसको खाने के बाद आपको आलस आएगा, आपको कमजोरी आ जाएगी ये और आपको हमेशा आलस जैसा मन करने लगेगा और इस दवा का साइड इफ़ेक्ट भी बहुत होता है। तो आज हम आपको Dust Allergy को ठीक करने के जड़ से ही ठीक करने के एक Homeopathic dwa के बारे में जानकारी दूंगा, जिसका उपयोग करने के बाद आपको जड़ से ही आपको Dust Allergy बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो अब हम चलते हैं उस दवा की ओर।
तो पहली दवाई का नाम है पोथोज Q. यूज करने का तरीका, हाफ कप पानी में 20 बूंद डालकर सुबह, दोपहर और शाम पीना है। और दूसरी दवा का नाम है R 84. यूज करने का तरीका, 1/4 cup pani में 15 से 20 बूंद डालकर सुबह, दोपहर और शाम पीना है। और तीसरी दवा का नाम है Allium Cepa 30. यूज करने का तरीका, 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर और 2 बूंद शाम में पीना है। तो इन तीनों दवा का प्रयोग करने से आपके Dust Allergy बिल्कुल जड़ से ही ठीक हो जाएगी और दोबारा कभी नहीं होगा और इस दवा का कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। दोस्तों, Dust Allergy की ये तीनों दवा बहुत अच्छी और कारगर है, तो एक बार यूज करके ज़रूर देखें। तो Dust Allergy होने पर कुछ खान पान पे भी ध्यान देना चाहिए। आपको विटामिन सी का ज़्यादा प्रयोग करना चाहिए। आपको विटामिन सी जैसे संतरा हो गया, नींबू हो गया, ये सब का ज़्यादा प्रयोग करना चाहिए। हमेशा मास्क लगा कर ही मार्केट में जाना चाहिए जहां डस्ट का जहां डस्ट ज़्यादा धूलकण उड़ रहा हो। और ठंडी चीज़ का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो दवा के साथ इन सब बातों का ध्यान रखेंगे तो आपको Dust Allergy में तुरंत आराम मिलेगा। और ये रेगुलर दवा का प्रयोग करेंगे ये तो आपकी Dust Allergy जड़ से ही ठीक हो जाएगी और दोबारा कभी नहीं होगी। तो ध्यान देने वाली बात, दवा लेने से पहले आप अपने मुंह को बिल्कुल साफ रखें। मुंह में से किसी भी प्रकार का स्मेल, पान, गुटखा, तंबाकू, लहसुन, प्याज का स्मेल नहीं आना चाहिए। मुंह को बिल्कुल साफ रखें, इन दवा का प्रयोग करें तो दवा ज़्यादा फायदा करेगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।